आज हम बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाए हैं। Hello friends, welcome back to my channel Easy Seekh. आप सभी का Easy Seekh में स्वागत है। चलिए हम कच्चे चावल से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाते हैं, जो बनाने में बहुत इजी है और खाने में मज़ेदार। हम डेढ़ कप चावल लिए हैं। चावल को हम चार से पाँच घंटा पानी में सोख करके रख देंगे, जिससे अच्छे से यह फूल जाए। इस नाश्ता के साथ खाने के लिए एक टेस्टी चटनी बनाएंगे, जिसमें हम दो चम्मच भुना हुआ चना, भुना हुआ मूंगफली, दो कली लहसुन और चार हरा मिर्चा, नमक और दो चम्मच दही डालेंगे और इन सब का हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। चटनी बनाते समय अगर पानी की ज़रूरत हो तो आप इसमें डालें। और चटनी के ऊपर हम राई और करी पत्ता का तड़का लगाएंगे, जिससे चटनी का टेस्ट और बढ़ जाता है। चलिए हम अपने नाश्ता को बनाते हैं। चावल हमारा अच्छे से फूल कर सॉफ्ट हो गए हैं। जब ये अच्छे से फूल कर सॉफ्ट रहते हैं तो नाश्ता भी हमारा बहुत सॉफ्ट बनता है। इनका हमें पेस्ट बनाना है। मिक्सर जार में इनको हम डालकर एक से दो चम्मच में एक गाढ़ा पेस्ट बना लेंगे। इसका पेस्ट हमें पतला नहीं बनाना है। इस तरीके से हम गाढ़ा पेस्ट बनाएंगे, जिससे नाश्ता हमारा आराम से बने। टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम कुछ चीज़ों को डालेंगे, जिसमें बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर, हरा मिर्चा, धनिया पत्ती और दो चम्मच दही डालेंगे। और इसमें हम एक छोटा आलू को ग्रेट करके डालेंगे, जिससे नाश्ता हमारा बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। और इन सबको हम मिक्स करेंगे। आलू को हम ग्रेट करके डालेंगे, जिससे एकदम स्मूथ पेस्ट होंगे और चावल में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। कुछ देर मिलाने के बाद देखेंगे कि चावल का घोल पहले से गाढ़ा हो गया है। इसमें हम नमक डालेंगे, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे और इसमें हम छोटा चम्मच से आधा चम्मच खाने वाला सोडा डालेंगे और इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। सोडा डालने के वजह से नाश्ता हमारा फूला फूला और टेस्टी बनेगा। और इन सबको हम मिक्स करेंगे। नमक डालने के वजह से प्याज और टमाटर पानी छोड़ता है, जिससे यह पहले से कुछ पतला हो जाते हैं। हमें इतना पतला ही नाश्ता को तैयार करना है, जिससे यह आराम से बने और अच्छे से फूलें। यह चम्मच से ड्रॉप करने पर आराम से ड्रॉप हो जाते हैं। इसी तरीके से घोल को तैयार करना है। इनको हम ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। जैसे जैसे समय बीतता है यह अपने आप ही पतला होने लगते हैं, इसलिए इनको हम बनाने के बाद रखेंगे नहीं और अपने नाश्ता को बनाएंगे।
नाश्ता को बनाने के लिए हम appe वाला सांचा लिए हैं। इस सांचा में हम एक चम्मच ऑयल लेंगे और एक एक बूंद हम सभी खानों में ऑयल को डाल देंगे और ब्रश से अच्छे से हम ग्रीस कर लेते हैं, जिससे नाश्ता हमारा क्रिस्पी बने। सभी सांचों में हम एक एक चम्मच घोल को डालेंगे। आप कई बार appe बनाए होंगे सूजी से, आज हम इस चावल से appe बनाएंगे जो बनाने में बहुत इजी है और खाने में बहुत टेस्टी है। और इनको हम ढक कर पाँच से छः मिनट के लिए रख देंगे। फ्लेम हमारा लो और मीडियम के बीच में रहेगा। छः मिनट बाद देखेंगे कि अच्छे तरीके से फूल गए हैं। इनके ऊपर हम ऑयल लगा देते हैं, ब्रश से हल्का हल्का ऑयल लगा देते हैं, जिससे यह दूसरे तरफ से भी क्रिस्पी बने। और इनको हम पलट लेंगे, जिससे यह दूसरे तरफ से भी सेक जाए। सूजी वाले appe से इनको बनाने में कुछ ज़्यादा समय लगता है, लेकिन यह नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और एक मिनट के लिए फिर से हम ढककर रख दिए थे। इस तरीके से यह अंदर तक अच्छे से पक गए हैं और दोनों तरफ से क्रिस्पी हो गए हैं। इनको पकाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, छः से सात मिनट में यह आराम से पककर तैयार हो जाते हैं। इस तरीके से यह हमारा चावल से बना appe तैयार हो गए हैं। चलिए इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। chawal ka appe बहुत ही सॉफ्ट होता है। यह बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम रुई के तरह होते हैं। सोडा और दही डालने की वजह से ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। चलिए इनको हम प्लेट में निकालते हैं और अपने मनपसंद चटनी के साथ खाते हैं। अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो like करें, share करें। हमारे चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो अगला वीडियो देखने के लिए subscribe करें। आप चावल से appe बनाएं और बताएं कैसा लगा।